Hi friends, best business NB channel पर आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में हम आपको Kortex कंपनी का B5D high pressure car washer बता रहे हैं दोस्तों। जी हाँ, ये जो कार वॉशर है दोस्तों, ये हाई प्रेशर है और हाई प्रेशर होने के साथ साथ दोस्तों ये एकदम कम कीमत में मिलने वाला कार वॉशर है दोस्तों। इसमें auto top system, easy to carry, साथ ही दोस्तों ओवर हीटिंग प्रोटेक्टर और ओवरलोड प्रोटेक्टर के साथ यह कार वॉशर आता है और एकदम कम कीमत में मिलता है दोस्तों। इसलिए इसकी वीडियो आज आपके लिए लेकर आए हो दोस्तों। तो सबसे पहले मैं इसे ओपन कर लूँ और इसके साथ क्या क्या चीज़ें आती है ये आपको बता दूँ। तो सबसे पहले इसे ओपन कर लेते हैं दोस्तों और इसे मैं आपको पूरी तरह से समझाऊंगा भी और चेक करके भी बताऊंगा, इससे car wash करके बताऊंगा। ये बिल आया है दोस्तों, ये वारंटी कार्ड आया हुआ है, ये मैनुअल आया है दोस्तों, आप देख सकते हो। इसमें इस कंपनी के सभी कार वॉशर की सीरीज दी हुई है, आप इनमें पढ़कर भी दूसरा भी परचेस कर सकते हो। इसके साथ आने वाली आप देख सकते हो गन है दोस्तों, एक वॉश करने के लिए गन। और ये आप देख सकते हो ये इनलेट कनेक्टर है दोस्तों, एक कनेक्टर एक्स्ट्रा दिया हुआ है और इनलेट पाइप के लिए लॉक भी दिया हुआ है दोस्तों। तो इसको मैं साइड में कर लूँ। उसके बाद में आप देख सकते हो इसके साथ एक फोम आया है दोस्तों, इसको आप वॉशिंग के समय यूज कर सकते हो। उसके बाद में दोस्तों ये इनलेट पाइप आप देख सकते हो, जी हाँ इनलेट पाइप, और ये आउटलेट पाइप। जी हाँ दोस्तों, हेवी पाइप है, आप अगर इसको हाथ में लोगे तो ही समझ में आ जाएगा कि ये कितना हेवी है। जी हाँ दोस्तों, और ये देखिए इसमें एक कैनन आया हुआ है छोटा। दूसरी बात दोस्तों, इसमें एक फिल्टर है, इनलेट फिल्टर। ये बड़ा वाला foam canon है दोस्तों, जी हाँ ये foam canon है। ये इसकी गन की रॉड है दोस्तों एक्स्ट्रा। और ये है दोस्तों मशीन, जी हाँ आप देख सकते हो एकदम इजी मशीन है दोस्तों, आप इसे इजीली कहीं भी कैरी कर सकते हो। मैं आपको मशीन बता दूं, इधर के साइड भी आप देख सकते हो एक स्विच है ऑन ऑफ का, आप देख सकते हो। आप देख सकते हो मॉडल है दोस्तों B5D, working process है 130 बार, 1800 वाट का ये मशीन है दोस्तों, 1.8 किलोवाट, और 1 मिनट में 10 लीटर पानी की इसकी क्षमता है दोस्तों।
इस तरह से ये पूरा कंप्लीट मशीन है। तो चलो मैं आपको इसे अभी ऑपरेट करके बता दूं। जी हाँ दोस्तों, कि इसको ऑपरेट कैसे किया जा सकता है, इसे असेंबल कैसे किया जा सकता है। देखिए दोस्तों, मशीन का ये इनपुट है दोस्तों और ये वाला आउटपुट है। जी हाँ, इनपुट थोड़ा मोटी साइज में होता है और आउटपुट थोड़ा छोटी साइज में होता है, इससे भी आप इसे पहचान सकते हो। तो अभी फिलहाल मशीन के साथ ये इनलेट कनेक्टर आया दोस्तों, तो ये वाला जो कनेक्टर है वो यहाँ पे डायरेक्टली लगेगा। जी हाँ, ये आप इसे डायरेक्टली लगा सकते हो। ये लग गया है दोस्तों। उसके बाद में ये जो इनलेट पाइप है, इसको आप इस इनलेट कनेक्टर के आउटर में ऐसा सिर्फ फंसा दीजिए और ये वाले को फिक्स कर दीजिए। जी हाँ, ये पाइप भी इसमें फिक्स हो चुका है दोस्तों और आपको कुछ नहीं, बस इसको इसके अंदर फिक्स कर देना है। जी हाँ दोस्तों, ये देखिए कट करके आवाज है, इसका मतलब ये लॉक हो गया। खोलने के लिए आप इसको पीछे करके खींच सकते हो। अगर आप इसको दबा दोगे, आवाज आए, इसका मतलब ये फिक्स हो गया। ये हो गया दोस्तों इसका इनपुट। तो ये इसका इनलेट हो चुका है दोस्तों। और इनलेट को आप अगर बकेट में डाल रहे हो तो आप डायरेक्टली फिल्टर लगा सकते हो। जी हाँ, और कोई भी बकेट में इसे छोड़ सकते हो। और अगर आप नल वगैरह को कनेक्ट कर रहे हो तो आप इसे डायरेक्ट दूसरे पाइप वगैरह में भी कनेक्ट कर सकते हो। अब बात करते हैं दोस्तों आउटपुट की। तो आउटपुट में ये जो पाइप आया हुआ है दोस्तों, जिसे आप देख रहे हो, इसको आपको डायरेक्टली इसके अंदर डालना है और इसको पूरी तरह से फिक्स कर देना है। ये देखिए दोस्तों, ये फिक्स हो चुका है। अब इसका जो दूसरा सिरा है दोस्तों, ये वाला, ये डायरेक्टली गन को अटैच होता है, आप देख सकते हो। ये भी दोस्तों ये पूरी तरह से इसके इनपुट आउटपुट हो चुके हैं दोस्तों। आप डायरेक्टली इस गन को चला सकते हो इस तरह से। अगर आपको गन को बड़ा करना है तो आप इस नोजल को निकाल लीजिए, ये गन को फंसा दीजिए। जी हाँ, और उसके सामने इसको अटैच कर दीजिए तो आपका गन जो है वो बड़ा हो जाएगा। और अगर आपको foam canon लगाना है, जी हाँ, अगर आपको गन को foam canon को अटैच करना है तो आपको मैं foam canon बता दूं। ये देखिए दोस्तों, ये foam canon है, इसको बाहर निकाल लेते हैं सबसे पहले तो। आप देख सकते हो ये कंपनी का ही foam canon है और ये कनेक्टर साथ में आया हुआ है। तो ये कनेक्टर को आप पीछे खींच लीजिए। जी हाँ, इसे आप पीछे आगे कर सकते हो। तो इसे पीछे करके इसके अंदर लगा देना। ये हो गया दोस्तों अटैच, और ये ऐसे ही खुल जाता है। तो ये जो कनेक्टर है वो आपको गन को अटैच करना है। जी हाँ, इस तरह से गन को अटैच होगा और उसके बाद में ये foam canon जो है वो डायरेक्टली इसको अटैच हो जाएगी। जी हाँ, और आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। ये जो फोम है दोस्तों, उसे अगर आप बढ़ाना चाहते हो तो इसे आप ज़्यादा प्रेशर ले सकते हो और कम करना चाहो तो कम भी कर सकते हो। डायरेक्टली इससे आप अपने कार को इजीली वॉश कर सकते हो। तो चलो मैं प्रैक्टिकल के साथ आपको इस पूरे मशीन को ऑपरेट करके बता दूं। अभी फ़िलहाल मैं इसे निकाल लेता हूँ। ये देखिए दोस्तों, हमने पूरा इसका कनेक्शन कर लिया, ये आउटलेट है। लेकिन अभी इसे चालू करने के पहले मैं इसकी गन को ओपन कर लेता हूँ। जी हाँ, अभी फ़िलहाल फर्स्ट टाइम मैं इसे ऑन कर रहा हूँ करके दोस्तों, विदाउट गन से इसका प्रेशर चेक करूँगा। आप देख सकते हो, ये देखिए अभी मैं इसे ऑन कर रहा हूँ। इसमें अगर किसी तरह का कोई कचरा वगैरह है तो ऑटोमेटिकली निकल जाएगा, इसलिए मैं इसे ऑन करके ऑफ कर दिया। और आप देख सकते हो ऑटो ऑन ऑफ है दोस्तों। जैसे मैं इसे गन को ऑपरेट करूंगा दोस्तों, मशीन अपने आप चालू होगा और अपने आप ऑफ होगा। जी हाँ, इसे आपको बार बार बंद चालू करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये पूरी तरह से ऑटोमेटिक है और कितना भी प्रेशर ये संभाल सकती है। तो चलो अभी गन को ऑपरेट करते हैं। ये आप देख सकते हो, अभी आप देख सकते हो सीधा जा रहा है, प्रेशर अच्छा दिख रहा है। अभी मैं इसे थोड़ा ऑन कर लूँ, आप देख सकते हो जैसा चाहो वैसा मैं इसे ऑपरेट कर सकता हूँ।
देखो घुमत आहे, देखो घुमत आहे।
प्रेशर तो अच्छा खासा दिख रहा है दोस्तों। पेश करो, चलो नहीं आलो पाहिजे का? हाँ? हाँ? ये देखिए दोस्तों, हमने foam canon में 100 ml shampoo के साथ पानी भर दिया है। अभी हम foam canon को अटैच करने के लिए इसकी नोजल निकाल लेंगे गन की। जी हाँ, और इसके सामने ये foam canon को अटैच करने वाला नोजल फिक्स कर देते हैं दोस्तों। जी हाँ, इसको आपको अच्छी तरह से करना है और उसके बाद में इस foam canon को अटैच कर देना है। जी हाँ, तो आप भी दोस्तों इस कार washer की मदद से अपने घर पर ही अपने कार को पूरी तरह से वॉश कर सकते हो, क्लीन कर सकते हो। पहले पानी से पूरे कार को धो देना है, उसके बाद में फॉग गन से शैम्पू स्प्रे करना है दोस्तों, और फिर से शैम्पू को 2 मिनट के बाद वॉशर से धो देना है। आपका कार मिनटों में क्लीन हो जाएगा। इजी और सिंपल तरीका है दोस्तों, लेकिन इसके लिए आपको इस कार washer को ख़रीदना पड़ेगा। इसकी कीमत ज़्यादा नहीं है दोस्तों, मात्र 5500 रुपये में ऑल इंडिया होम डिलीवरी हो जाता है। इसे आप ऑनलाइन परचेस कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में भी इस मशीन का लिंक दिया हुआ है। आपको ये हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके अपने ज़रूरतमंद दोस्तों में शेयर ज़रूर कीजिएगा। आप सभी मित्रों का धन्यवाद।